नमस्कार दोस्तों, टेक विद सुभाष के एक नए फ्रेश video में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, चुनाव का माहौल है तो मैंने सोचा कि क्यों ना हम chunavi poster बनाना सीख ले। तो आज के इस video में आपको बताऊंगा कि अपने एंड्रॉयड mobile से आप chunavi poster कैसे बना सकते हो, बिल्कुल हाई लेवल वाला। सबसे पहले मैं एग्जांपल दिखा देता हूं कि हमने कैसा जो पोस्टर है वो बनाया है। तो यहाँ पर गाइज आप देख सकते हो ये मैंने एक पोस्टर बनाया है। ऐसा पोस्टर आज की इस video में आपको बनाना सिखाने वाला हूँ। और साथ ही साथ आपके माइंड पे डिपेंड करता है कि कैसी डिज़ाइन आप सोचते हो, उस डिज़ाइन के आधार पर जो आप बना सकते हो अपना पोस्टर। मैंने ऐसा बनाया तो ऐसा बनाना सिखाऊंगा, लेकिन आप अपने दिमाग के अनुसार कुछ अलग डिज़ाइन ले सकते हो। तो देख सकते हो गाइज इस तरीके से पोस्टर जो है हम बनाएंगे। इसके लिए आपको सबसे पहले एक फ़ोटो, जो बढ़िया सी फ़ोटो क्लिक करवा लेनी होगी। आपकी जो भी बढ़िया सी फ़ोटो है वो क्लिक करवा लेनी होगी। जैसे कि ये एक फ़ोटो है, देख सकते हो, इस तरह की फ़ोटो आप क्लिक करवा सकते हो। अब इस फ़ोटो से मैं पोस्टर बनाना सिखाने वाला हूँ। पहला मैंने वो पोस्टर बना दिया है। अब देखिए ये जो है वो इस तरीके की फ़ोटो आपको क्लिक करवा लेनी है। अब पोस्टर आप बना रहे हो, अब थोड़ी अलग भी करवा सकते हो। जैसे आप इस पोस्टर में देख सकते हो कि ऐसी फ़ोटो है, ये जो है वो इस तरीके की फ़ोटो भी आप क्लिक करवा सकते हो। अब पोस्टर बनवाने के लिए आपको जो है वो ऐसी फ़ोटो क्लिक करवा लेनी है, है ना। अब देखिए इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसमें हम अपना पोस्टर बनाएंगे। इस एप्लीकेशन का नाम है गाइज Pixellab. अब देखिए ये Pixellab application आपके पास होनी चाहिए। तो इस Pixellab application को आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने की जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दी गई है। अगर डिस्क्रिप्शन का आपको नहीं पता तो आप ये वीडियो देख रहे हो, इसके टाइटल पर क्लिक कीजिए। टाइटल पर क्लिक करने के बाद पूरी जो इन्फॉर्मेशन है मेरी वीडियो की वो आपके सामने आ जाएगी और वहाँ पर मिलेगी आपको ऐप लिंक, Pixellab की लिंक। तो उस पर क्लिक करके आप जो है वो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, है ना। डाउनलोड करने के बाद आपको अपना इंटरनेट ऑन कर लेना है और क्रोम ब्राउजर आपको ऑन कर लेना है। क्रोम ब्राउजर में आपको एक वेबसाइट ओपन करनी है remove.bg। अब remove.bg पे आपको आ जाना है। इसकी भी जो डायरेक्ट लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, तो वहां जाकर आप जो है वो ले सकते हो। अब यहाँ पर आने के बाद आपको ये जो अपलोड इमेज का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी एक फ़ोटो यहाँ पर अपलोड करनी है। तो मैं अपनी फ़ोटो ले लेता हूँ यहाँ से। तो गाइज मैंने अपनी फ़ोटो यहाँ पर अपलोड कर दिया। जो फोटो मैंने आपको दिखाई थी वो फोटो अपलोड कर देनी है जिसको आप क्लिक करवा रहे हो। आ, किसी भी पोस्टर बनवाने के लिए फोटो की जरूरत पड़ती है, फोटो आप क्लिक करवाने के बाद यहाँ पर अपलोड कर दीजिएगा। चार से पाँच सेकंड लगेगी और आपकी फ़ोटो जो है वो पीएनजी में बनकर तैयार हो जाएगी। आपका जो बैकग्राउंड है वो इरेज हो जाएगा। तो आप देख सकते हो मेरी फ़ोटो का जो बैकग्राउंड है वो इरेज हो चुका है। अब इस फोटो को हमें डाउनलोड करना है। डाउनलोड के बटन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपकी फ़ोटो को डाउनलोड करना है। आप देख सकते हो डाउनलोड हो चुकी है। अब क्या करना है, आपका जो इंटरनेट है वो तो ऑफ कर देना है, आपको इंटरनेट आपका ऑफ कर देना है। इंटरनेट ऑफ करने के बाद आपको जाना है Pixellab application में और इसको ओपन कर लेना है और उसके बाद कैंसिल पे क्लिक करना है। ऐसा कुछ इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। सबसे पहले आपको एक न्यू टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसको ऊपर जो टेक्स्ट डिलीट करने का ऑप्शन है इस पर क्लिक करके डिलीट कर दीजिए। अब जो ये बैकग्राउंड हमें मिला है ये चौकोर मिला है, तो इसी में हम अपना पोस्टर बनाएंगे। अब देखिए इसका आप साइज भी चेंज कर सकते हो, लेकिन chunavi poster के लिए ये जो आ, आ, वर्ताकार हमें जो मिलता है यही बढ़िया है, साइज इसका बढ़िया है। साइज चेंज अगर आपको करना है तो ऊपर ऊपर आपको थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे होंगे राइट साइड में, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर इमेज साइज का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से कस्टम है ये बारह सौ अस्सी इंटू बारह सौ अस्सी, इसकी जो आ, लंबाई और चौड़ाई है वो इतनी है। तो आप अगर चेंज करना चाहते हो तो ये कस्टम वाले पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर बहुत से जो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। मैं बीच वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये वाला, तो ये वाला बेस्ट रहता है Instagram के लिए भी और के लिए भी। ये देख लीजिए साइज आपको यही चुननी है एक हज़ार चौबीस इंटू एक हज़ार चौबीस। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा लेकिन पूरी जानकारी आपको मिलेगी, तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो ऐसा इंटरफेस देखने को मिल गया। अब आपको क्या करना है, ये जो नीचे नीचे ऑप्शन देखने को मिलता है फोर्थ नंबर वाला ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर कलर्स पे क्लिक करके आपको एक कलर चुन लेना है जो आपके बैकग्राउंड में बढ़िया लगेगा। अब देखिए मुझे जो है वो कलर अलग अच्छा लगता है, आपको अलग अच्छा लगता है, वो आपके हिसाब से आप करोगे। तो मैं जो है वो आ, येलो कलर ले लेता हूँ, आप अपने अनुसार ले सकते हो, कोई वो बात नहीं है कि आप मेरे कहने के अनुसार ही लो। उसके बाद आपको राइट के सिंबल पे क्लिक कर देना है। कलर हमने ले लिया, अब हमें डिजाइन करने की जरूरत है। अब डिजाइन करने के लिए आपको क्या करना है, ऊपर ऊपर आपके एक प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर शेप का ऑप्शन देखने को मिला है, इस पर क्लिक करके आपको ये चौकोर शेप मिला है। तो यहाँ पर देखिए इस पर क्लिक करने के बाद आप जो है इसका शेप जो है वो गोलाकार कर लीजिए। मैंने गोल कर लिया। उसके बाद इसका जो कलर है, अब देखिए इसका आ, हमारा जो गोल हमने बनाया इसका कलर जो हमने वाइट लिया है, अगर आप दूसरा लेना चाहते हो वो ले सकते हो। कलर बदलने के लिए सिंपली आपको ये जो थ्री नंबर वाला ऑप्शन देखने को मिलता है इसमें आना और यहाँ पर कलर्स पे क्लिक करके इसको इनेबल कर देना और यहाँ से जो भी कलर आपको अच्छा लगे वो आप ले सकते हो अपने अनुसार। तो मुझे वाइट अच्छा लगता है तो मैं वाइट ही रहने दूंगा। उसके बाद आपको क्या करना है, अब देखिए इसकी हमें डिज़ाइन बनानी है। डिज़ाइन बनाने के लिए सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, इसका साइज़ अपनी उंगलियों से आ, कम ज़्यादा कर लीजिए। तो मैं इसको जो यहाँ पर रखूँगा, अब देखिए इसको मैंने यहाँ पर रख लिया गाइस, आप देख सकते हो इसको मैंने यहाँ पर रख लिया। अब देखो इसको रखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर रख लीजिए, आप अपने अनुसार कहीं पर भी रख सकते हो। मैंने यहाँ पर इसको रख लिया। अब रखने के बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपली एक और डिज़ाइन बनानी है। अब एक और डिज़ाइन बनाने के लिए ये जो हमने गोलाकार शेप लिया इसको कॉपी करेंगे। कॉपी करने के लिए जो कॉपी का बटन दिखाई देता है इस पर क्लिक करेंगे और कॉपी हमने कर लिया। अब देखिए यहाँ पर एक आपको थोड़ी सी मैं आपको डिज़ाइन करने के लिए बता देता हूँ। इस दूसरे वाले का कलर आपको वही कलर ले लेना है जो आपके बैकग्राउंड का है। ब्लैक है तो इसका ब्लैक I mean yellow है तो येलो हम रहने देंगे, इसका कलर येलो हमने रहने दिया। उसके बाद अब देखिए यहाँ पर गोलाकार है, अब इसको थोड़ा सा आगे ले जाएंगे और यहाँ से देखिए ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो चुकी है हमारी।
ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो चुकी है। मतलब पीछे वाले सर्कल के ऊपर आपको रखना है जिससे कि ये डिज़ाइन बन जाए, वाइट वाइट डिज़ाइन बन गई है ना। अब आपको बारी है आपकी फोटो लाने की। प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे और फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करके हमने जो फोटो कट की है वो फोटो यहाँ से हम ले लेंगे। तो ये फोटो जो है मैं ले लेता हूँ, आप देख सकते हो हमने फोटो ले ली। अब इस फोटो को जो है हम गोलाकार करेंगे। गोलाकार करने के लिए जो नीचे आप देख सकते हो आपको लॉक का बटन देखने को मिलता है, एक जो है सर्कल का बटन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपकी फोटो को जो है वो गोल कर लेना है, जिससे कि गोलाकार में ये कट हो जाए। तो मैं अपनी फोटो को अपने अनुसार यहाँ से कट कर लेता हूँ गाइज, आप देख सकते हो, है ना। तो यहाँ पर मैंने अपनी फोटो को इस, इस तरीके से कट कर लिया है। कट करने के बाद आपको राइट के सिंबल पे क्लिक करना है। अब एक बात आपको ध्यान देनी है कि ये जो फोटो है इसका बैकग्राउंड पूरी तरीके से इरेज नहीं हुआ है, क्योंकि हमने पीछे एक ही बैकग्राउंड में फोटो क्लिक नहीं करवाई थी, इसकी वजह से ये जो फोटो है पूरी तरीके से अच्छी तरीके से कट नहीं हुई है। अगर आप इसके मुँह के पास देखोगे तो कुछ बैकग्राउंड आ रहा है, तो इसको हम इरेज करेंगे। इरेज करने के लिए आपको एक इसमें ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको थोड़ा सा आगे जाना है और आपको एक इरेज का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इरेजर का, इस पर आपको क्लिक करना है। इरेजर पर क्लिक करने के बाद इसको थोड़ा सा जूम कर लेंगे हम अपने अनुसार। अब जूम हमने किया और जूम करने के बाद इसको हम कट करेंगे, यहाँ से अपनी उंगलियां चलाकर इसको कट कर देंगे अपने अनुसार। धीरे धीरे करेंगे, थोड़ा सा टाइम लगने देंगे क्योंकि अच्छी फोटो क्रॉप होनी चाहिए हमारी। अपनी फ़ोटो को इरेज करने के बाद आपको राइट के सिंबल पे क्लिक कर देना है। ये फ़ोटो हमने लगभग सही बना ली है। अब देखिए इसको जो है वो इसके आ, इस तरीके से आपको छोटा करना है और इस फोटो को इस आ, हमने जो बनाया है इसमें एडजस्ट करना है। अब देखिए इसमें एडजस्ट करना ज़रूरी है, अगर एडजस्ट नहीं करेंगे तो सही से हमारी फ़ोटो नहीं बनेगी। तो इसको मैं जो एडजस्ट कर लेता हूँ यहाँ से, आप देख सकते हो। देखिए एडजस्ट हमारी फ़ोटो अच्छी तरीके से हो गई है। अब आगे की बारी आती है इसमें टेक्स्ट वगैरह ऐड करने के लिए। तो सबसे पहले हम नीचे का डिज़ाइन बनाएंगे, जैसे कि नाम और जो है वो नंबर बनाएंगे। इसके लिए आपको ऊपरी ऊपर आपको जो है वो एक प्लस का आइकन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक करना है और टेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपका एक टेक्स्ट आ जाएगा। एक के सिंबल पे क्लिक करने के बाद एडिट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका जो भी नाम है वो यहाँ से हम लिख देंगे। तो मेरे जो पोस्टर मैं जिसका बना रहा हूँ तो उसका नाम दुल्ला राम भारी है, तो मैं यहाँ पर दुल्ला राम भारी लिख देता हूँ। तो दोस्तों मैंने जो है वो मेरे जो कैंडिडेट है उसका नाम लिख लिया दुल्ला राम भारी, और आगे जो है उसके गांव का नाम लिख दिया और मोबाइल नंबर लिख दिया। इससे बढ़िया होता है तो आपको ओके पे क्लिक कर देना। इस तरीके से आपको पूरा जो पूरा जो है वो लगा लेना है। अब देखिए इसमें आपको कलर चेंज करने की ज़रूरत है, तो कलर इसका हम वाइट देंगे। अब देखिए वाइट कलर आपको चुन लेना है, ये टेक्स्ट का कलर वाइट लेने के बाद आपको आगे आना है और यहाँ पर एक बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना और इसको ऑन कर देना, जैसे कि ये बैकग्राउंड जो है वो अच्छा दिखे। तो इसको जो है वो आपको ये लेफ्ट पेंडिंग को पूरा कर देना है और राइट पेंडिंग को भी आपको पूरा कर देना है। ये पेडिंग होती है, इसको पूरा कर देना है और नीचे हम लाएंगे। इससे पहले इसकी जो साइज़ है, उसका जो फ़ॉन्ट है वो हम जो है वो अपने अनुसार बढ़ाएंगे। तो साइज़ बढ़ाने के लिए इसको फ़ॉन्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, फ़ॉन्ट पे क्लिक करेंगे, पहले फ़ॉन्ट बढ़ाएंगे। तो यहाँ पर माई फ़ॉन्ट में जाऊँगा और यहाँ से मैं अपने अनुसार कोई भी फ़ॉन्ट ले लूँगा। तो मुझे ये वाली फ़ॉन्ट अच्छी लगती है तो मैं ये जो है ले लूँगा। अब देखिए आपके Pixellab में ये फ़ॉन्ट नहीं होगी तो इसके लिए आपको अलग से इसमें Pixellab में फ़ॉन्ट डालनी होगी। इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया कि Pixellab में Hindi font कैसे डालें अपनी कस्टम फ़ॉन्ट, तो उसके लिए आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो की लिंक मिल जाएगी, तो उस पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख लीजिएगा, काफ़ी कमाल का वीडियो है। अब देखिए इसको जो है वो मैं इसका जो आ, जो होता है ना बैकग्राउंड, वो अपने अनुसार थोड़ा और बढ़ा लूँगा, थोड़ा ऊपर से बढ़ा लूँगा यहाँ से और थोड़ा सा नीचे से बढ़ा लूँगा तो भी बढ़िया लगेगा। अब देख सकते हो मैं नीचे यहाँ पर आ गया हूँ और यहाँ पर मैंने इसका जो रख दिया। अब देखिए इतना डिज़ाइन हमारा हो गया, बाकी का डिज़ाइन हम करेंगे। सबसे पहले हम टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और एक टेक्स्ट ले लेंगे। यहाँ पर हम लिखेंगे सरपंच, जो भी आपका कोई हो और और लिख सकते हो, टेक्स्ट आपके अनुसार लिख सकते हो। मैं सरपंच का पोस्टर बना रहा हूँ तो सरपंच लिखूंगा। सरपंच लिखने के बाद ओके करेंगे और इसका जो साइज है वो थोड़ा सा बढ़ा देंगे। सबसे पहले हम इसका कलर चेंज करेंगे, ब्लैक कलर रखेंगे हमारे टेक्स्ट का। उसके बाद हम फॉन्ट में जाएंगे, इसका फॉन्ट चेंज करेंगे। जो भी आपको फॉन्ट अच्छा लगे वो आप अपने अनुसार ले सकते हो, जो भी आपको फॉन्ट अच्छा लगे ना वो आप अपने अनुसार ले सकते हो। तो मैं ये वाला फॉन्ट ले लेता हूँ। फॉन्ट लेने के बाद इसको हम यहाँ पर रख देंगे। देख सकते हो सरपंच हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसी को कॉपी करेंगे, नीचे कॉपी का बटन है, सरपंच दो हो गए और अब की बार इसको एडिट करेंगे, पद हेतु हम लिख देंगे। यहाँ पर सरपंच लिख दिया, पद हेतु हम लिखेंगे। पद हेतु लिखने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे और इसकी जो साइज है इस तरीके से कम करेंगे और यहाँ पर हम रख देंगे, जैसे कि ये अच्छा लगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर सरपंच पद हेतु हमने लिख दिया। अब बारी है कुछ शायरी वगैरह लिखने की, जैसे डायलॉग होती है ना कि मैं हम आ, वर्तमान बदलने आया हूँ, भविष्य बदलने आया हूँ, कुछ डायलॉग होती है ना वो लिखने की। उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एक शायरी ले लेनी है। जो भी आपके पास शायरी हो, तो आपके पास कोई भी शायरी होगी तो मेरे पास ये है, सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि गांव बदलना चाहिए। तो आपको भी एक शायरी ले लेनी है। तो मैं इस शायरी को कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से। तो यहाँ से मैं जो है वो कॉपी कर लेता हूँ। अब चुनावी शायरी भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके बहुत सी चुनावी शायरी आप ले सकते हो, आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं है, आपके भाई ने पूरा जुगाड़ करके रखा है। इसको कॉपी करने के बाद आपको आना है Pixellab एप्लीकेशन में और जो है वो ये ऊपर वाला सरपंच को कॉपी करेंगे और एडिट में जाएंगे और उसके बाद इसको सरपंच को हटा के हम अपना शायरी लिख देंगे, ओके पे क्लिक कर देंगे। शायरी हमने लिख दी, बहुत बड़ी शायरी लिखी गई है, देख सकते हो। इसको इस तरीके से आपको बड़ा कर लेना है, है ना। अब इसका साइज कम करना है आपको, साइज वाले पे जाएंगे और इसको जो साइज हम कम कर देंगे अपने अनुसार। देख सकते हो शायरी का साइज जो है कम हो गया। अब देखिए आपको थोड़ा सा आगे आना है और जो बैकग्राउंड के आगे आपको एलिजाइन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना और बीच वाला सेलेक्ट कर लेना जिससे कि ये बढ़िया लगे। उसके बाद राइट के सिंबल पे क्लिक करेंगे। अब इसका जो हम कलर वगैरह बदलेंगे, कलर बदलने के लिए आपको कलर्स में जाना है और यहाँ से कलर जो भी आपको अच्छा लगे वो आपको कलर ले लेना है। जैसे कि मुझे ये वाला अच्छा लग रहा है तो मैं ये वाला कलर रहने दूंगा, आप अपने अनुसार कीजिएगा। ये वाला कलर लेने के बाद थोड़ा सा आगे आएंगे और अब की बार जो ये स्ट्रोक का ऑप्शन देखने को मिलता है ये है बाहर वाली लाइन, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद इसकी जो बाहर वाली लाइन है वो आप अपने अनुसार फिट बैठा लीजिए। तो मैं इसको जो बाहर वाली लाइन है वाइट कर दिया। उसके बाद थोड़ी सी इसकी साइज़ बढ़ाएंगे और इसका जो आ, शायरी का जो फ़ॉन्ट है वो भी हम चेंज करेंगे क्योंकि मुझे ये अच्छा नहीं लग रहा है। तो फ़ॉन्ट वाले में जाएंगे और आपको जो भी फ़ॉन्ट अच्छा लगे वो यहाँ पर आपको ले लेना है। जैसे कि मैं ये ले, ले फ़ॉन्ट ले लिया हूँ। उसके बाद आप देख सकते हो कि हमने इस तरीके से पूरा का पूरा जो काम है वो कर दिया। अब देखिए अब आपको आगे का स्टेप फॉलो करना है। उसके लिए सरपंच वाले को कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद अब आपको एक और टेक्स्ट लिखना है जो भी आप लिखना चाहते हो। तो मैं यहाँ पर मैं आ, इस बंदे के गांव का नाम लिखूंगा कि गांव का लाडला। तो मेरे इस बंदे का गांव का नाम है हामूसर, तो मैं यहाँ से हामूसर लिख लूँगा और यहाँ पर लिखूंगा लाडला, लाडला लिख दिया, ओके करेंगे और इसको जो है वो आ, हम इसके नीचे रखेंगे। अब देखिए डिज़ाइन में अपने अनुसार करना हो, आप अपने अनुसार डिज़ाइन कर सकते हो, ये ज़रूरी नहीं है कि मेरी वाली कॉपी करो, आप अपने अनुसार डिज़ाइन रख सकते हो, है ना। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर इसको रख दिया। अब इसका भी कलर चेंज करने की ज़रूरत है तो कलर हम चेंज यहाँ से कर देंगे, जो भी आपको पसंद आए। तो मैं ये कलर यहाँ पर रहने दूँगा। अब देखिए गाइज कलर कॉम्बिनेशन का आपको पता होना चाहिए कि कौन सा कलर कहाँ पर सूट होता है। मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ तो मेरे दिमाग में नहीं आ रहा है कि कौन सा कहाँ पर है, लेकिन पोस्टर आप बनाओ तो आप अपने अनुसार अच्छा सा कलर ही चुने। तो मैं इसका फ़ॉन्ट बदलूंगा, इस हामूसर के लाडला का फ़ॉन्ट बदलूंगा। फ़ॉन्ट में जाएंगे और यहाँ से हम जो है वो अपना फ़ॉन्ट बदलेंगे, क्योंकि फ़ॉन्ट एक फ़ॉन्ट हम रखेंगे अपने पोस्टर में तो अच्छा नहीं रहेगा। मैं यहाँ पर जो है ये रख दूंगा, है ना। अब यहाँ पर रखने के बाद आपको एक काम करना है। अब देखिए बाकी हमारा जो एरिया बचा हुआ है तो इस एरिया में भी कुछ लिखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम ऐसे ही खाली छोड़ देंगे तो बढ़िया नहीं लगेगा, पोस्टर बेकार हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपको आप कुछ पीएनजीज वगैरह डाउनलोड कर लेनी है गूगल से, कहीं से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं अपने एक पीएनजी यहाँ पर ऐड करने वाला हूँ। तो आपको क्या करना है, आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी पर जाने के बाद एक पीएनजी आपको ले लेनी है। तो गाइज मेरे पास ये जो है वो एक पीएनजी है, इस पीएनजी को मैं सेलेक्ट करूंगा। ये लड़की की पीएनजी है, आपको भी गूगल से कहीं से भी डाउनलोड कर लेनी है। ये बढ़िया लग रही है चुनावी माहौल के अनुसार ही है, तो आप अपने अनुसार ले सकते हो। इसको थोड़ा सा कट करेंगे, क्रॉपिंग क्रॉप पे जाएंगे और इसको भी सेव दे देंगे ये सर्कल वाला। उसके बाद यहाँ पर जाएंगे, अब ये बढ़िया लग रहा है, बढ़िया, बिल्कुल बढ़िया लग रहा है। तो आपको अपने अनुसार यहाँ पर लगा देना है। आप देख सकते हो ये यहाँ पर बढ़िया लग रहा है तो मैं यहाँ पर रहने दूंगा। अब एक दो शायरी और चिपका देंगे हम, जैसे कि गांव बदलने आया हूँ, मैं नहीं हम जीतेंगे वो वगैरह, है ना। इसके लिए आपको ये हमसर वाले लाडले वाले पे क्लिक करना है, इसको कॉपी करेंगे और यहाँ से हम इसकी बदल लेंगे। तो मैं यहाँ पर शायरी लिख लेता हूँ।
तो गाइज मैंने अपनी एक शायरी लिख ली है, मैं नहीं हम जीतेंगे। उसके बाद आपको ओके करना है और इस शायरी को जहाँ पर भी बढ़िया लगे वहाँ पर आपको एडजस्ट कर देना है। अब देखिए यहाँ पर बढ़िया नहीं लगेगा तो इस वाले को मैं नीचे ले आऊँगा और यहाँ पर मैं लगा दूंगा, है ना। इसको हम बाद में एडजस्ट कर लेंगे। तो मैं इसको जो है वो आ, साइज़ कम कर देता हूँ और यहाँ पर मैं नहीं हम जीतेंगे और इसको यहाँ पर रख देंगे, है ना। तो यहाँ पर ये अच्छा लग रहा है। अब देखिए मैं नहीं हम जीतेंगे, फिर से कॉपी करेंगे और एक लाइन और लिख देंगे, जैसे कि आ, वादे नहीं काम। देखो आप अपने अनुसार लिख सकते हो यार शायरी, बहुत सारी शायरी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पे कॉपी कर लेने, वहाँ पर मैंने बहुत सी लिख के रखी है तो वहाँ से आप कॉपी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, मैंने लिख दिया, ओके पे क्लिक करेंगे। इस बार इसका जो कलर है वो चेंज कर देंगे, आपको अपने अनुसार कलर्स चेंज भी करने हैं क्योंकि एक ही कलर में आप रखोगे तो बढ़िया नहीं लगेगा। आपको बहुत से कलर्स यूज़ करने हैं, लेकिन प्राइमरी कलर आपको एक ही रखना है, जो भी आपको बढ़िया लगे वो कलर आपको ज़रूर रखना है। तो मैं यहाँ से इसका जो एडजस्ट कर देता हूँ, तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर एडजस्ट कर दिया। अब एडजस्ट करने के बाद थोड़ी जगह और रह गई है, तो इसको जो है हम कुछ नहीं लिखेंगे। यहाँ पर हमने जो पोस्टर में जो है वो अपने अनुसार इतनी रख ली है। अब इसमें जो कुछ और पीएनजी ऐड करेंगे, जैसे ग्राम पंचायत वगैरह कुछ भी और कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर जो है वो लगा देता हूँ। प्लस के आइकन पे जाएंगे, गैलरी पे जाएंगे और यहाँ से कुछ और ले आएंगे हम। तो मेरे पास ये वाली पीएनजी है तो मैं इसको जो है वो ले आऊँगा। अब देखिए मेरे पास ये पीएनजी है तो मैं इसको लाऊंगा लोकमत सरपंच, ये पीएनजी है, आप पीएनजी गूगल से डाउनलोड कर सकते हो। ओके पे क्लिक करेंगे। अब देखिए ये अवाइस नीचे नाम आ गए, इसको कट करेंगे, जाएंगे इरेजर पे जाएंगे। इरेजर पे जाने के बाद इसको हम कट कर देंगे अपने अनुसार, जो भी आपको आ, कट करना आता है, जैसे आपकी स्किल है उसके अनुसार इसको कट कर देंगे नीचे वाले नाम को, क्योंकि बेकार पार्ट हमें नहीं चाहिए। तो ये जो लोकमत सरपंच है यहाँ पर हम डाल देंगे, तो ये बढ़िया लग रहा है, बीच में डालने से बढ़िया हो जाता है। अब ये हो गया। अब बाकी अब देखिए इसमें आप अपना लोगो दीजिए, जैसे कि आप खुद बना रहे हो तो मैं बना रहा हूँ तो इसमें अपना लोगो दूंगा। तो लोगो देने के लिए सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपको प्लस के आइकन पे क्लिक करना है और आपका लोगो इंपोर्ट कर लेना। मैं फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करके ले लेता हूँ। तो मेरे पास जो अपना लोगो है ये वाला, तो इस लोगो को मैं ले लूँगा। अब लोगो लेने के बाद यहाँ पर आपको एडजस्ट करना है। अब देखिए लोगो अगर आपको नहीं बनाना आता तो वीडियो बनाया आपके भाई ने, लोगो बनाना सीखिए। लोगो आपके पोस्टर में एक अलग ही छाप छोड़ता है, तो लोगो आपको ज़रूर लगाना चाहिए। तो लोगो को इंपोर्ट करेंगे। अब इस लोगो को लगाना कहाँ है वो आपको डिसाइड करना है। तो मैं इस लोगो को इन सब के बीच में लगाना चाहता हूँ, यहाँ पर लगाना चाहता हूँ। अब देखिए आपको बेकार लग रहा होगा लोगो लगाने की, लेकिन एडजस्ट करेंगे ना हम, ये क्या आप सोच रहे हो। अब देखिए इस यहाँ पर मैं इस लोगो को लगाऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको डिलीट क्रॉपिंग ये ऑप्शन देखने को मिलता है ना, तो यहाँ पर आपको टू बैक पे क्लिक करना है, जैसे कि ये पीछे चले जाए। अब पीछे जाने के बाद थोड़ा सा आपको आगे आना और यहाँ पर आपको एक ओपेसिटी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इस ओपेसिटी को इस तरीके से कम कर देना है। अब देखिए ओपेसिटी को हमने कम कर दिया। अब बढ़िया लग रहा है ना, क्योंकि हमारा लोगो भी नज़र आ रहा है लेकिन कम नज़र आ रहा है, पोस्टर पे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। अब ये हो गया। अब इसमें आप कुछ और लिख सकते हो अपने अनुसार, जो भी आपकी मर्जी हो। फिलहाल मैं तो ज़्यादा कुछ लिखना नहीं चाहूँगा, इतना ही रहने दूंगा। अब देखिए इस पर आपको आ, इसको आपको सेव कर लेना है। सेव करने के लिए आपको एक सेव का बटन देखने को मिलता है ऊपर एसडी कार्ड का, इस पर क्लिक करेंगे और सेव एज फोटो पे क्लिक करके सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देंगे, हमारी फोटो सेव हो जाएगी। तो इस तरीके से आप जब पूरा का पूरा पोस्टर बना सकते हो गाइज। तो गाइज वीडियो थोड़ा लंबा हो गया लेकिन पूरी जानकारी मैंने आपको दी है। आशा करता हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पर अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, पास में आने वाले घंटे को दबाकर और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।